Hello everyone, welcome to Saroj Mishra YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। बिहार शिक्षक भर्ती 2023 परीक्षा अपने समय से होगी, परीक्षा होगी ही होगी। आज की लेटेस्ट अपडेट जो है हिंदुस्तान में पब्लिश हुई है, तो वो लेटेस्ट अपडेट भी चेक कर लेते हैं। साथ ही साथ आपको जैसा पता भी है कि चेयरमैन जो है बीपीएससी के, उन्होंने भी ट्वीट किया ही था कि एग्जाम नहीं टलेगी, एग्जाम तो समय पर ही होगी। बट अलग अलग प्लेटफॉर्म पर जो अफवाह फैलाए जाते हैं उन पर ध्यान नहीं देना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल अगर फॉर्म फिल किया है तो एग्जाम दे के आए, अगर आपके लिए पॉसिबल है तो। बात बाकी जो भी होगा वो गवर्नमेंट का डिसीजन आता रहेगा। बट अलग अलग जगह से जब आप अफवाहों पर ध्यान देते रहते हैं तो आपकी ना तो पढ़ाई होती है और ना ही फोकस होकर आप कोई डिसीजन ले पाते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज की हिंदुस्तान की जो खबर है, ऑथेंटिक रहती है, न्यूज़पेपर सही है, वो ऑथेंटिक न्यूज़ उसकी रहती है, तो वहाँ से अपडेट चेक कर लेते हैं। आज की लेटेस्ट अपडेट है 18 अगस्त 2023 की। तो ये आज न्यूज़ में आया हुआ है और इसमें क्या लिखा है कि जैमर लगाने में परेशानी ना हो, इसके लिए बीपीएससी ने शिक्षा विभाग को लिखा पत्र। शिक्षक नियुक्ति सभी परीक्षा केंद्रों पर अनिवार्य रूप से लगेंगे जैमर। तो जो मोबाइल से लोग चोरी करते हैं वगैरह, उसके उसकी रोकथाम के लिए जैमर लगाए जा रहे हैं, जिससे सिग्नल कैच नहीं कर सकेगा, किसी भी तरीके का नेटवर्क वहां पर नहीं अवेलेबल मिलेगा। तो जो लोग छिपा कर चोरी भी करने की कोशिश करते हैं तो उन पर जो है नकल पर जो है कड़क इस बार जो है एक्शन लिया जा रहा है पहले से ही, ताकि किसी भी तरीके की चोरी ना हो। तो ये एक बड़ा स्टेप पहले लिया गया है और एग्जाम बिल्कुल होंगे अपने समय पे। और इससे रिलेटेड जो, क्योंकि एग्जाम होंगे इसलिए ये सारी तैयारी हो रही है ऑफ कोर्स। परीक्षा केंद्रों में विभिन्न स्तर पर छात्रों की भी जांच की जाएगी, तो अगर आप कुछ हाथ में कैरी करेंगे या पॉकेट में तो वो जांच हो जाएगी, तो उनसे बचे रहें। हर घर में, हर कमरे में जो एग्जाम हॉल होंगे उसमें फर्नीचर, दीवार घड़ी की व्यवस्था करने से निश्चित करने को कहा है। और डीएम सहयोग करें, तो डीएम को भी पत्र लिखा गया है, जो डीएम बड़े पोस्ट पे होते हैं तो उनको भी लेटर लिखा गया है कि इस परीक्षा में सहयोग करें। तो एक लाख सत्तर हजार चार सौ इकसठ शिक्षकों की नियुक्ति के लिए 24 से 26 अगस्त के बीच होने वाली परीक्षा में संबंधित डीएम व डीईओ अपना पूरा सहयोग देंगे। तो यहाँ इस एग्जाम में डीएम और डीईओ जो वो भी शामिल होंगे और वो भी सहयोग करेंगे अपने स्तर से जो भी। तो इसका मतलब है 24 से 26 अगस्त के जो एग्जाम हैं वो अपने समय से होंगे, टलेंगे नहीं, और उसकी पूरी जो है कड़ी व्यवस्था की जा रही है ताकि वो ट्रांसपेरेंट हो सके, सही ढंग से हो सके। जो एक परेशानी केंद्रीय विद्यालय और नवोदय विद्यालय में आज आ, देखने को मिली कि काफी सारे जो है ऑनलाइन परीक्षा में पकड़े जा रहे थे लोग, वो उसकी रोकथाम के लिए काफी कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। अलग अलग लेवल पर जो है जांच होगी, चेकिंग होगी, साथ ही साथ जैमर लगाए जाएंगे। डीएम और डीईओ पद के जो ऑफिसर्स हैं वो भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे इंश्योर करने के लिए कि एग्जाम शांतिपूर्ण हो, सही हो, ट्रांसपेरेंट हो। मालूम हो कि बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा 24 से 26 अगस्त तक विभिन्न जिलों को के चिन्हित स्कूलों में दो पालियों में परीक्षा ली जा रही है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव जी ने गुरुवार को सभी डीएम सभी डीएम और डीईओ को पत्र भेजा है। पत्र में कहा है कि आयोग ने शिक्षा विभाग को सूचित किया है कि कई परीक्षा केंद्रों में बिजली आपूर्ति नहीं होने के कारण मोबाइल जैमर लगाने में परेशानी होती है, इसके लिए परीक्षा में कक्ष में पूर्ण व्यवस्था की जाए। तो ये पूरी न्यूज़ है नीचे तक और इसमें यही बात की गई है शॉर्ट में कि परीक्षा होगी, इससे समझ में आ रहा है अपने समय से होगी, 24 से 26 अगस्त दो पालियों में होगी। डीएम डीईओ सभी जितने भी है जिले के उनको पत्र लिखा जा चुका है, वो भी आकर सहयोग करेंगे। और इसके बाद जो है यहाँ से यहाँ तक इसकी अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। आप सभी को best wishes, thank you very much. अगर आप एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अपना फोकस सिर्फ एग्जाम की प्रिपरेशन पे रखें। इधर उधर की अफवाहों में जब आप पढ़ते हैं तो आपकी परीक्षा की तैयारी तो नहीं होती है, दिमाग भी डिस्टर्ब होता है। आगे जो भी डिसीजन आएगा वो तो आता रहेगा, पहले एग्जाम तो दे लें। आप सभी को शुभकामनाएं, अच्छे से अच्छी परीक्षा दें और सफल हों और सरकारी शिक्षक बने।